नमस्कार प्रिविदार्तियों अभी इस वीडियो में हम बेस करना जान करना सिखेंगे FX991 ES Plus Calculator को यूज़ करते हुए यानि binary to decimal, decimal to binary, binary to hexadecimal यह सब जान करें अभी इस एक ही वीडियो में प्राप्ट करने वाले हैं तो आप इस वीडियो को फूरा देखें इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, सेजर करें देखिए यहाँ पर थोड़ी सी हम बेसिक जान कर एक प्राप्ट कर लेते हैं binary का मतलब होता 2 base, decimal का मतलब 10 base, hexadecimal का मतलब 16 base, octal का मतलब 8 base और hexadecimal में 0 से 9 तक तो नमबर लिखते हैं उसके बाद 10 को A, 11 को B, C, D, E, F चीक है, यहाँ तक समझ आया, तो बोलो हाँ, आगे बढ़े caliperator को on कर दिया मैंने, on किया है, तो देखिए, मैंने पहले से mode किसमें set कर रखा base mode में set कर रखा, यदि base mode में set नहीं है, तो कैसे करें जैसे पूरा एकदम calculator reset किया हुआ है, initial इस्तिती में है, तो यहाँ पर mode को दबाया और base mode कौन से इस्तान पर है, 4 पर है, तो यहाँ पर base mode set कर दिया अब पहला conversion, यह अपना पहला example हम लेते हैं, पहला example binary to decimal है क्या है binary to decimal, तो मुझे binary लाना होगा, देखी यह binary आ गया, अब मेरा binary में जो number है, वो इंटर करना है 101101, और इंटर करने के बाद मुझे equal to दबाना है, तो यह number यहाँ नीचे आ जाएगा, उसके बाद मुझे इसको किस में करना है decimal में, तो decimal कहा रहा है, यह रहा, तो decimal में कितना आ गया, 45 आ गया, बेस, क्या है decimal का, 10 है, चलिए और आगे बढ़ते हैं, अब next में क्या है, decimal to hexadecimal, decimal to hexadecimal है, तो decimal में अल्डीडी शेट है, तो मैं चलिए number इंटर करता हूँ, equal to दबाना ना भूले, यह value यहाँ आ जाएगी, किस में करना है, hexadecimal, तो hexadecimal के लिए कहां लिखावा है, hex, देखिए, यहां hex लिखावा है, तो मैं इस बटन को प्रेस करता हूँ, तो क्या आया, यह, fa आया, fa का मतलब क्या, f का मतलब क्या है, 15, a का मतलब 10, तो यह क्या हो गया, 15, 10, 20 क्या है, 16, 16, अब हम बात करते हैं, किसकी, binary to hexadecimal, binary में number इंटर करना है, तो मुझे पहले यह binary लाना होगा, binary लाने के बाद, मैं यह इंटर करता हूँ, number, देखिए, मैं number इंटर करता हूँ, one, zero, one, zero, one, equal to कर, दबाने पर यह है, यहां आ गया, कि इसको किस में करमट करना है, hexadecimal में, तो मैं यह प्रेस करता हूँ, तो hexadecimal में क्या आया, 15, base, 16, और इसको f भी लिख सकते हैं, f base, 16, ओके, चलिए, अब next पर आते हैं, next में क्या है, decimal to octal, decimal to octal, तो यहां पर मुझे decimal लाना है, कितना है value, five, one, two, equal to press करना पर यहां आ गया, किस में करमट करना है, octal, तो मैं किसको प्रेस करूँगा, इसको, इस button को, तो octal में कितना आ गया, 1000, base, eight, उसके बाद next में देखिए, किस में करमट करना है, octal to binary, तो यहां पर octal में अल्री है, मैं value इंटर कर देता हूं, value इंटर कर दी, किस में करमट करना, binary में, तो binary प्रेस किया, तो binary में क्या आ गया, one के बाद, six, zero, base, two, okay, चलिए आगे और बढ़ते हैं, hexadecimal to decimal, hexa मैं, यहां hexa ले आया मैं, okay, अब number इंटर करना है, equal to दबाने पर यहां आ गया, इसको किस में लेके जाना मुझे, decimal में, तो decimal कहा रहा, यह रहा decimal, कितना आ गया, hundred, base, ten, तो इस परकार से, इस वीडियो में हमने यह सारा करमरजन देखा, तो मैं अमीद कर सकता हूँ, यह वीडियो आपके लिए hundred percent useful डा है, इसको like कर दो, share कर दो, चैनल को subscribe कर दो, surrender clearly,